हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का दो सौ इक्यासीवां पार्ट है दोस्तों। इससे पहले भी 280 पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाला आपको टॉप 50 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले राजस्थान के सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना, इस वीडियो को पूरा वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। क्वेश्चन है, राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियां थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छः, छह सैनिक छावनियां थी राजस्थान में। नेक्स्ट है, एरिनपुरा विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, शिवनाथ सिंह ने किया था एरिनपुरा विद्रोह का नेतृत्व। नेक्स्ट है, एरिनपुरा में विद्रोह हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, 21 अगस्त को हुआ था एरिनपुरा में विद्रोह है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सुव्यवस्थित क्रांति किस जगह पर हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कोटा में हुई थी। नेक्स्ट है, नसीराबाद में विद्रोह कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 28 मई को हुआ था। नेक्स्ट है, नसीराबाद के विद्रोह किस तरफ चले गए थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली की ओर चले गए थे नसीराबाद के विद्रोही। नेक्स्ट है, नीमच में विद्रोह किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, मतलब हीरा सिंह और मोहम्मद अली बेग, इन दोनों ने किया था नीमच में विद्रोह है। नेक्स्ट है, नीमच से भागे हुए अंग्रेज परिवार को कहाँ बंदी बनाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, डूंगला में बंदी बनाया गया था। नेक्स्ट है, खेरवा नामक स्थान किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कुशाल सिंह से संबंधित है खेरवा नामक स्थान है। नेक्स्ट है, मेक मोशन कहाँ का पीए था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, मारवाड़ का पीए था। नेक्स्ट है, मेक मोशन का सिर किस युद्ध में काटा गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चेलावास के युद्ध में काटा गया था। नेक्स्ट है, किस क्रांति के समय अंग्रेजों का मुख्यालय था?
तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब माउंट आबू में था, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय अंग्रेजों का मुख्यालय है। नेक्स्ट है, कोटा में क्रांति का नेतृत्व किया था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से दोनों ने, मतलब जयदयाल और मेहराब खां, इन दोनों ने कोटा में क्रांति का नेतृत्व किया था। राजस्थान में किस जगह जन विद्रोह हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोटा में हुआ था। नेक्स्ट है, मेजर बर्टन का सर कहाँ घुमाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब कोटा में घुमाया गया था। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस शासक ने अपनी सेना सहित स्वयं जाकर सहायता की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है बीकानेर के शासक ने की थी अंग्रेजों की सहायता। नेक्स्ट है, किस राज्य के शासक की हालात अपने ही किले में बंदी के समान दशा की हो गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोटा शासक की हो गई थी। नेक्स्ट है, निम्न में से छावनी नहीं थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोटा में सैनिक छावनी नहीं थी। नेक्स्ट है, चेलावास का युद्ध कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब अठारह सितंबर को हुआ था चेलावास का युद्ध। नेक्स्ट है, किस युद्ध को काले गोरे का युद्ध कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से चेलावास युद्ध को कहा जाता है काले गोरे का युद्ध। नेक्स्ट है, कोटा को कितने माह बाद क्रांतिकारियों से मुक्त कराया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए छह माह बाद मुक्त कराया गया था कोटा को। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कहाँ विद्रोह नहीं हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से खेरवाड़ा में विद्रोह नहीं हुआ था। नेक्स्ट है, कितनी सैनिक छावनियों में विद्रोह नहीं हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब दो सैनिक छावनियों में विद्रोह नहीं हुआ था और इसके अलावा चार सैनिक छावनियों में विद्रोह हुआ था। कुल मिलाकर छह सैनिक छावनियां थी राजस्थान में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग में गलत सुमेलित है? तो यहाँ पर कृषक आंदोलन का नाम दे रखा है और यहाँ पर नेता का नाम दे रखा है। तो बीकानेर का जो कृषक आंदोलन है वह नरोत्तम लाल जोशी ने चलाया था, यह ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसके अलावा बेगू किसान आंदोलन रामनारायण चौधरी बिल्कुल सही है। बूंदी कृषक आंदोलन नैनूराम शर्मा बिल्कुल सही है। विजय सिंह पथिक बिजोलिया आंदोलन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, कांगड़ा कांड किस प्रजामंडल आंदोलन में घटित हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, बीकानेर प्रजामंडल में घटित हुआ था कांगड़ा कांड। किसान आंदोलन से संबंधित नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पाली संबंधित नहीं है किसान आंदोलन से। नेक्स्ट है, दक्षिण राजस्थान में भगत आंदोलन का संस्थापक था, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छह, गोविंद गिरी था भगत आंदोलन का संस्थापक है। नेक्स्ट है, गोविंद गिरी का प्रमुख शिष्य था, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पूंजी धीरजी था गोविंद गिरी का प्रमुख शिष्य। नेक्स्ट है, राजस्थान जाट क्षेत्रीय महासभा बनाई गई थी, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, 1932 ईस्वी में बनाई गई थी जाट क्षेत्रीय महासभा। नेक्स्ट है, बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान परिवर्तित विद्या प्रचारिणी सभा के प्रवर्तक थे, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, विजय सिंह पथिक थे। नेक्स्ट है, बोल्शेविक समझौते का संबंध किस आंदोलन से है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छह, बेगू आंदोलन से संबंधित है। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने किस वर्ष ट्राइब्स एक्ट लागू किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 1924 ईस्वी में लागू किया था। नेक्स्ट है, गोविंद गिरी ने किस राज्य में अपना अंतिम समय व्यतीत किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, गुजरात राज्य में व्यतीत किया था। नेक्स्ट है, बिजोलिया के शासक पृथ्वी सिंह की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, 1914 में हुई थी। नेक्स्ट है, किस क्षेत्र में चिरवा सेवा समिति का गठन हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छह, शेखावाटी क्षेत्र में हुआ था चिरवा सेवा समिति का गठन। है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन शेखावाटी आंदोलन से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, A B C D चारों, मतलब उत्तमा देवी, किशोरी देवी, फूला देवी, दुर्गा देवी, ये चारों ही शेखावाटी आंदोलन से संबंधित महिलाएं हैं। नेक्स्ट है, प्रज्ञा चक्षु भंवरलाल सुनार का संबंध किस आंदोलन से है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से बरड किसान आंदोलन से संबंधित है। नेक्स्ट है, जोधपुर लीजियन का गठन किस वर्ष हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब अठारह सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है, मेजर होम्स ने कब आउवा पर अधिकार किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द उनतीस जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को आउवा पर अधिकार किया था। नेक्स्ट है, क्रांति की देवी सुगाली की मूर्ति वर्तमान में किस स्थान पर सुरक्षित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब पाली स्थान पर सुरक्षित है। नेक्स्ट है, किसे पूर्वीय सैनिकों का विद्रोह कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एरिनपुरा विद्रोह को कहा जाता है। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान किस राज्य की महिलाओं ने भी विद्रोह में भाग लिया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब टोंक राज्य की महिलाओं ने भी विद्रोह में भाग लिया था। नेक्स्ट है, राज्य में ऐसे कितने स्थान हैं जहां सैनिक छावनियां न होने पर भी विद्रोह हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से दो ऐसे स्थान हैं जहां पर सैनिक छावनी नहीं होने पर भी विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट है, किस राज्य के शासक ने आगरा स्थित लाल किले में फंसे अंग्रेज परिवारों की सुरक्षा हेतु अपना तोपखाना भेजा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से अलवर राज्य के शासक ने भेजा था। नेक्स्ट है, राजस्थान में नॉन सैल्यूट स्टेट कितने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द तीन स्टेट है। नेक्स्ट है, किसने कहा कि यदि विद्रोहियों में एक भी योग्य सैनिक रहा होता तो हम सदा के लिए हार जाते? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से ये बात जॉन लॉरेंस ने कही थी। नेक्स्ट है, किसे राजस्थान का प्रथम शहीद कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब अमरचंद बाठिया को कहा जाता है। नेक्स्ट है, क्रांतिकारी डूंगजी की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जोधपुर में हुई थी क्रांतिकारी डूंगजी की मृत्यु।